हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में स्टार्ट करेंगे प्लांटे किंगडम का सेकेंड डिवीजन जो कि है bryophyta. हमने स्टार्ट किया था किंगडम प्लांटे के साथ और हमने देखा था कि किस बेसिस पे किस तरह से उनका क्लासिफिकेशन किया गया है पांच डिवीजन में। उसमें से भी हमने प्रीवियस वीडियो में फर्स्ट डिवीजन जो कि है थैलोफाइटा वो हमने कवर कर लिया था। आज हम बात करेंगे सेकेंड डिवीजन की जो कि है bryophyta. So welcome to Magnet Brains, मैं हूं विभूति खरे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का हमारा टॉपिक division bryophyta के साथ। अब अगर आपको याद हो तो प्रीवियस वीडियो में हमने देखा था कि जो फाइव हमने डिविजन्स में डिवाइड किया था किंगडम प्लांटे को, उसमें से फर्स्ट बेसिस क्या देखा था हमने कि उनकी बॉडी डिफ्रेंशिएटेड होती है डिस्टिंक्ट कंपोनेंट्स में या नहीं। तो जिसमें नहीं होती उसको हमने एक डिवीजन नाम दिया था थैलोफाइटा। थैलोफाइटा क्या होता है ये हम पढ़ चुके हैं। अब नेक्स्ट जो था और ऑर्गेनिजम्स और प्लांट्स जिनकी बॉडी डिस्टिंक्ट कंपोनेंट्स में डिफ्रेंशिएटेड होती है, यानी कि ट्रू स्टेम्स और लीव्स प्रेजेंट होती है या नहीं, जिनमें होती है उनमें भी हमने दो बेसिस देख लिए थे, उनको दो कैटेगरीज में कैटेगराइज किया था कि उनमें वेस्कुलर टिश्यूज प्रेजेंट होते हैं या नहीं। तो जिनमें नहीं होते उनको हमने डाल दिया था किसके अंदर, bryophyta के अंदर। bryophyta क्या है? bryophyta ऐसे प्लांट्स हैं जिनकी बॉडी डिफ्रेंशिएटेड तो होती है डिस्टिंक्ट कंपोनेंट्स में, ठीक है, लेकिन उनके पास वेस्कुलर टिश्यूज नहीं होते हैं। तो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हमने bryophyta का देख लिया, बॉडी डिफ्रेंशिएटेड होगी किस किस में, स्टेम लाइक और लीव लाइक स्ट्रक्चर में। देखो ट्रू स्टेम, लीव्स और रूट्स आने में अभी बहुत टाइम लगेगा, लेकिन इनमें at least stem like, leaves like या रूट लाइक स्ट्रक्चर देखने को मिल जाते हैं, इसीलिए इनको हमने सेकेंड कैटेगरी में कैटेगराइज किया है, ठीक है। इनमें क्या होंगे, ट्रू स्टेम्स और लीव्स रूट्स तो सब नहीं होंगे, लेकिन लीव्स लाइक, रूट्स लाइक और स्टेम लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट होते हैं। जो इनके रूट लाइक स्ट्रक्चर्स होते हैं उन्हें हम कहते हैं राइजॉइड्स। और राइजॉइड्स का क्या काम होता है, राइजॉइड्स का काम होता है वाटर का अब्जॉर्प्शन, ठीक है। इतना क्लियर है आपको? क्या बताया मैंने कि इनकी बॉडी डिफ्रेंशिएटेड तो होती है, लेकिन ट्रू स्टेम्स और लीव्स और रूट्स आने में अभी थोड़ा टाइम है, इसीलिए इनमें स्टेम लाइक, रूट्स लाइक और लीव्स लाइक स्ट्रक्चर प्रेजेंट होते हैं। इनकी रूट लाइक स्ट्रक्चर्स को हम क्या कहते हैं, राइजॉइड्स कहते हैं। और ये राइजॉइड्स क्या करते हैं, वाटर अब्जॉर्प्शन का काम करेंगे। फिर इसके बाद में इन्हें हम कहते हैं एम्फीबियंस ऑफ plant kingdom. इसको ज़रा कर लेना स्टार मार्क। क्या मतलब हुआ एम्फीबियंस का? एम्फीबियंस वो ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो कि लैंड में भी रहते हैं और वाटर में भी रहते हैं, ठीक है, पानी में भी रहेंगे और लैंड में भी रहेंगे। ऐसे ऑर्गेनिजम्स को हम कहते हैं एम्फीबियंस, ठीक है।
और जो ब्रायोफाइट्स होते हैं, bryophyta के अंदर जो प्लांट्स आते हैं, ऑर्गेनिजम्स आते हैं, वो क्या होते हैं, प्लांटे किंगडम के एम्फीबियंस कहलाए जाते हैं, ठीक है। अब सवाल ये आता है कि इनको हम एम्फीबियंस क्यों बोल रहे हैं, क्या ज़रूरत है पानी में रहने की? एक ही जगह रह लेना, या तो लैंड पे रह लें या वाटर पे रह लें, दोनों जगह क्यों रहते हैं? एक्चुअली क्या होता है, जैसा कि हमने क्लासिफिकेशन में देखा था कि इनकी बॉडी डिफरेंशिएटेड होती है डिस्टिंक्ट कंपोनेंट्स में, लेकिन इनके पास वेस्कुलर टिश्यूज नहीं होते, यानी कि फूड और वाटर को कंडक्ट करने के लिए जो स्पेशलाइज्ड टिश्यूज होते हैं, जाइलम एंड फ्लोएम, जिसको हम मिलाकर कहते हैं वेस्कुलर टिश्यूज, वो इनमें एब्सेंट होते हैं। तो इनको क्या करना पड़ता है, ये आ, पानी में रहते हैं उस चीज़ के लिए, क्योंकि कंडक्शन के लिए तो कोई चीज़ है नहीं, लेकिन वाटर तो चाहिए ना, क्योंकि सर्वाइव करना है, तो इसलिए लैंड के साथ साथ इनको वाटर में भी रहना पड़ता है। वाटर में रहने का एक और रीज़न है, एक्चुअली इनमें जब रिप्रोडक्शन होता है तो मेल गैमीट जो होता है वो बॉडी से निकल के, मेल बॉडी से निकल के, मेल प्लांट से निकल के स्विम करते हुए फीमेल प्लांट तक आता है, ठीक है। जो मेल गैमीट होता है वो क्या करेगा, स्विम करेगा, ठीक है, तैर के आएगा। अब तैरने के लिए पानी तो चाहिए ना, इसीलिए इनको पानी में रहना पड़ता है। लैंड के साथ साथ पानी में भी रहना पड़ रहा है, क्योंकि ये रिप्रोडक्शन के लिए, इनमें रिप्रोडक्शन कैसा होता है, एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, यानी कि गैमीट्स जो होते हैं वो पेरेंट बॉडी से बाहर निकल आते हैं, ठीक है। तो एक्सटर्नल फर्टिलाइजेशन होता है, जिसके कारण जो मेल गैमेट है वो स्विम करते हुए फीमेल बॉडी के पास पहुंचता है। अब स्विम करने के लिए पानी की ज़रूरत होती है, इसीलिए ये एक्वेटिक लाइफ भी जीते हैं। लैंड के साथ साथ पानी में भी मिलेंगे, ठीक है। वेस्कुलर टिश्यूज हैं नहीं वाटर और फूड के कंडक्शन के लिए, इसीलिए इनको कहाँ रहना पड़ता है, डैम्प एंड मॉइस्ट प्लेसेस पे रहना पड़ता है, जहाँ पे थोड़ी सी थोड़ा मॉइस्चर हो, थोड़े गीले हो, ऐसी जगह पे इनको रहना पड़ता है, इनकी मजबूरी है, ठीक है। इसी वजह से इनको हम क्या कहते हैं, एम्फीबियंस कहते हैं, यानी कि ऐसे प्लांट्स, ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि लैंड और सॉइल या वाटर दोनों में रहते हैं, उन्हें हम क्या कहेंगे, एम्फीबियंस कहते हैं। और ब्रायोफाइट्स जो होते हैं वो किंगडम प्लांट के, plant kingdom के एम्फीबियंस होते हैं। इतना क्लियर है। फिर इसके बाद पे एम्फीबियंस वाला हमने पॉइंट क्लियर कर लिया, डिफरेंशिएटेड वाला हमने पॉइंट क्लियर कर लिया, राइजॉइड्स प्रेजेंट होते हैं, राइजॉइड्स का क्या काम होता है, वाटर को अब्जॉर्ब करना, ठीक है, ये पॉइंट भी हमने क्लियर कर लिया। नेक्स्ट पॉइंट हम बोलते हैं कि ऑटोट्रॉफिक ऑर्गेनिजम्स होते हैं, यानी कि अपना खाना खुद सिंथेसाइज करेंगे, ठीक है, ये ये पॉइंट भी हमने देख लिया। फिर हमने बोला specialised tissues for water and food conduction is absent, यानी कि वेस्कुलर टिश्यूज इसमें नहीं होंगे, ये पॉइंट भी हमने क्लियर कर लिया। अब इसके कुछ एग्जाम्पल हैं जो कि आपकी ncert में दिए हैं, कौन कौन से हैं, रिसिया, मॉस जिसको हम फ्यूनेरिया भी कहते हैं, और मर्केंशिया। ये तीन एग्जाम्पल्स हैं आपकी ncert में दिए गए हैं, ये उनके कुछ स्ट्रक्चर हैं, ठीक है। ये दिख रहा है आपको, ये है रीसिया, फिर इसके बाद में ये है मर्केंशिया और ये है फ्यूनेरिया। अब इसके थोड़ा और इंटरेस्टिंग सिंप्लीफाइड डायग्राम देखने की हम कोशिश करते हैं। जैसे कि ये है रीसिया का। अब देखो इसमें आपको ये ब्लैक कलर के रूट लाइक स्ट्रक्चर्स आपको देखने को मिलेंगे और इन्हीं को हम क्या कहेंगे, राइजॉइड्स कहेंगे। ये ऐसे प्लांट्स हैं जिनके पास स्टेम लाइक, रूट लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर्स प्रेजेंट थे, ठीक है। रूट लाइक स्ट्रक्चर्स को हमने क्या बोला था, राइजॉइड्स बोला था। और आप क्लियरली रीसिया में देख सकते हैं कि किस तरह से प्लांट बॉडी से रूट लाइक स्ट्रक्चर्स जो है ना, टाइनी रूट लाइक स्ट्रक्चर्स आ रहे हैं। ये ट्रू रूट्स नहीं है लेकिन रूट लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, जिसको हमने क्या बोला, राइजॉइड्स बोला। फिर इसके बाद में नेक्स्ट एग्जाम्पल आता है फ्यूनेरिया का। फ्यूनेरिया में ज़रा आप देखो, इनके पास एक रहेगी एक मेन एक्सिस, ठीक है, इनके पास भी रहेंगे राइजॉइड्स, स्टेम्स, लीव्स भी दिख रही हैं, ठीक है, और इसके बाद में मेन एक्सिस भी दिख रही है। तो रूट लाइक राइजॉइड्स हो गए, लीव्स हो गई और मेन एक्सिस थोड़ी बहुत स्टेम से सिमिलर है, स्टेम लाइक है, ठीक है। फिर इसके बाद में ये होता है मर्केंशिया। मर्केंशिया में भी आप क्लियरली देख सकते हो ये रूट्स जो हैं विजिबल हैं, छोटी छोटी रूट लाइक स्ट्रक्चर्स, जिसको हमने क्या बोल दिया, राइजॉइड्स बोला। आपको रूट्स दिख रही हैं, स्टेम लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हैं, ठीक है, लीव्स लाइक स्ट्रक्चर देख रहे हैं। यही बेसिस था इनके क्लासिफिकेशन का। तो हमने ये सभी एग्जाम्पल्स जो कि आपकी ncert में दिए गए हैं वो भी हमने कवर कर लिए, और जो बेसिक कैरेक्टरिस्टिक्स हैं ब्रायोफाइट्स के वो भी हमने देख लिए कि इस इस पॉइंट को आप स्टार मार्क कर लीजिएगा कि ये एम्फीबियंस होते हैं। क्यों एम्फीबियंस कहलाते हैं? क्योंकि लैंड और वाटर दोनों पे रहते हैं। वाटर में रहने की ज़रूरत क्यों होती है? क्योंकि रिप्रोडक्शन के लिए, ठीक है। मेल गैमेट स्विम करके फीमेल प्लांट तक आएगा। कैसे आ पाएगा? स्विम करके आएगा। स्विम कर, स्विमिंग करने के लिए पानी की ज़रूरत पड़ेगी, तो तैर के आएगा, इसलिए ये एक्वेटिक लाइफ भी जीते हैं, ठीक है। फिर इसके बाद में बॉडी डिफरेंशिएटेड होगी स्टेम लाइक, रूट लाइक और लीफ लाइक स्ट्रक्चर में। रूट लाइक स्ट्रक्चर्स को हम बोलते हैं राइजॉइड्स। राइजॉइड्स क्या काम करते हैं? वाटर का अब्जॉर्प्शन करते हैं। फिर इसके बाद में ये होंगे ऑटोट्रॉफिक, यानी कि अपना खाना खुद सिंथेसाइज करेंगे। फिर स्पेशलाइज्ड टिश्यू होते हैं वाटर और फूड कंडक्शन के लिए, जिसको हम कहते हैं वेस्कुलर टिश्यूज, ये इनमें एब्सेंट होंगे, बिल्कुल नहीं होंगे। फिर वॉट कहाँ मिलेंगे? डैम एंड मॉइस्ट एरियाज में मिलेंगे, ठीक है।
पानी में रह रहे हैं वो ठीक है, और जब ये लैंड पे आएंगे, लैंड पे भी कहाँ रहेंगे, डैम एंड मॉइस्ट एरियाज में रहेंगे। फिर हमने इसके तीन एग्जाम्पल पढ़ लिए, कौन कौन से, रीसिया, फिर हमने पढ़ा मॉस जिसको हम फ्यूनेरिया भी कहते हैं, और हमने पढ़ लिया मर्केंशिया। और ये इस तरह के हमने इसके डायग्राम भी देख लिए, और हमने किस तरह से इनके स्ट्रक्चर्स में रूट लाइक राइजॉइड्स देखने को मिल रहे हैं वो भी हमने इसमें कवर कर लिया है। अब नेक्स्ट वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे थर्ड डिवीजन के साथ। थर्ड डिवीजन में कौन कौन से ऑर्गेनिजम्स आते हैं, उनकी क्या कैरेक्टरिस्टिक्स हैं, वो सब हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। कंप्लीट कोर्स के लिए Magnet Brains प्लस में ज़रूर अपग्रेड करें और इस टॉपिक के नोट्स आपको अवेलेबल हैं हमारी ऑफिशियल वेबसाइट पर magnet brains dot com पर। Thank you for watching.